जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं Majorlyright. अच्छा, Sydney का ओपेरा हाउस किसने नहीं देखा? बड़ा खूबसूरत स्ट्रक्चर है और बड़े बड़े वहां पे फंक्शन होते हैं। आ, दुनिया भर की नजरें Sydney ओपेरा हाउस में रहती हैं। आप उसके सामने आ गए एक हजार Palestinians, एक हजार फिलिस्तीनी और उनके सपोर्टर्स वहां पे आ गए और जाहिर सी बात है प्रोटेस्ट करने लगे। प्रोटेस्ट करने के बाद जो उन्होंने नारे लगाए उसमें से एक नारा था Gas The Jews. ये Gas The Jews की क्या कहानी है दोस्तों? हिटलर ने जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था या उसके भी पहले हिटलर ने कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स बनाए थे, बड़े भयानक, बहुत खौफनाक कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स। वहां पे यहूदियों को पकड़ के, जूस को पकड़ के एक बहुत बड़े कमरे में जैसे हजार, दो हजार, तीन हजार डाल दिए अंदर, कमरे के अंदर, कमरा बाहर से कर दिया बंद, बिल्कुल मोटी मोटी दीवारें, कंक्रीट की दीवारें, वो कमरा कर दिया बंद और कमरा बंद करने के बाद वहां पे गैस छोड़ दी जिससे कि ये लोग मर जाते थे। और दोस्तों ऐसे करीब सिक्स मिलियन यानी कि साठ लाख यहूदियों को ऐसे मारा था, गोलियों से मारा या किसी और च-, लेकिन ज्यादातर मरे गैस चेंबर से, यानी कि उनको एक कमरे में बड़े से हॉल में डालो, हर जगह से हॉल बंद, बाहर नहीं निकल सकते लोग, और पांच सौ लोग, हजार, दो हजार, तीन हजार एक साथ, और गैस चला दो, जहरीली गैस, जिससे कि वो दम उनका घुट के वो मर जाए। ये पैलेस्टीनियन जो हैं या उनके सपोर्टर Sydney ऑस्ट्रेलिया में जाके Sydney ओपेरा हाउस के सामने ये कह रहे हैं Gas The Jews, उनको जूस को मारो। दोस्तों मैं आपको बताता हूं, ये जो पूरी बात है ना, ये जो बात करते हैं टू स्टेट सोल्यूशन की, ये जो बात करते हैं कि ये पॉलिटिकल चीज है, ये चीज है, ये कुछ नहीं है इनकी नजर में, ये कुछ नहीं है। ये जो Palestinians हैं इनकी नजर में, पाकिस्तानियों की नजर में, जो सीरिया के हैं, यमन के हैं, इनकी नजर में ये two state, one state, political rivalry, difference of opinion, geopolitics, ये सब है ही नहीं। उनके दिमाग में यह मजहब की लड़ाई है, उनके दिमाग में है इस्लाम वर्सेस जुडाइज्म, बस छोटी सी बात है। इससे ज्यादा वो सोचना नहीं चाहते, इससे ज्यादा उनकी ना दिमाग है, ना अकल है, ना सोचना। They have hatred towards Jews, irrational hatred towards Jews, right. अब ये कहते हैं Gas The Jews. Anthony Albanese हैं जो प्राइम मिनिस्टर हैं ऑस्ट्रेलिया के, उन्होंने बोला है कि साहब फ्रीडम ऑफ स्पीच ऑस्ट्रेलिया में है, लेकिन ये बकवास हम कैसे अलाउ कर दें यार, ये बकवास हम कैसे अलाउ कर दें। ऑस्ट्रेलिया तो डाइवर्स यानी कि अलग अलग किस्म के लोग ऑस्ट्रेलिया आते हैं और हम सबकी इज्जत करते हैं और यही हमारी खूबसूरती है। अल्बनीज साहब मैं आपको एक बात बताता हूं, चल, चलता हूं, आप प्राइम मिनिस्टर हैं ऑस्ट्रेलिया के सर, मैं आपको एक बात बताता हूं। अगर आप चाहते हैं कि ऑस्ट्रेलिया की डाइवर्सिटी बनी रहे तो आप वहां से लोग ऑस्ट्रेलिया में लाइए जो डाइवर्स मुल्क के हों, जो डाइवर्स देशों के हों। आप पाकिस्तानी को बुलाएंगे, ऑस्ट्रेलिया में सेटल करेंगे, पाकिस्तान तो डाइवर्स कंट्री है नहीं, वहां पे सत्तानवे, अट्ठानवे परसेंट मुस्लिम्स हैं, उन्होंने नॉन मुस्लिम देखे ही नहीं।
भाई पाकिस्तानियों की नस्लें दर नस्लें बड़ी हो गई, जवान होकर मर गई, उनका कोई हिंदू दोस्ती नहीं है, सिख दोस्ती नहीं है, ईसाई दोस्ती नहीं है, उन्होंने देखे ही नहीं, क्योंकि उन्होंने सब छोड़ा ही नहीं वहां पे, सबको मार दिया, कन्वर्ट कर दिया। तो कहां से वो डाइवर्स होंगे? जहां पे हमास रहता है गजा में, आप गजा में देखिए, गजा में डाइवर्सिटी है ही नहीं। जब डाइवर्सिटी है ही नहीं गजा में तो वो लोग करेंगे क्या फिर? उन लोगों ने तो देखा ही नहीं। तो आप ऐसे ऐसे लोगों को अपने मुल्क में ला रहे हैं, ठीक है, जो कि ऐसे देशों से आते हैं जहां पे जो दूसरे मजहब का है उसको दुश्मन माना जाता है, सिर्फ इसलिए कि दूसरे मजहब में दूसरे घर में पैदा हुआ है, इसलिए वो हो जाता है वाजिबुल कत्ल। अब ऐसे लोगों को आप ला रहे हैं ऑस्ट्रेलिया, फिर आप ये भी गाना गा रहे हैं साहब, अल्बनी साहब, आप ये गाना गा रहे हैं कि साहब हम तो बड़ा डाइवर्स मुल्क है। आपका मुल्क कितना भी डाइवर्स हो, उनको क्या फर्क पड़ रहा है भाई? वो जहां से आए हैं वो एरिया डाइवर्स थोड़ा है, उनका माइंडसेट डाइवर्स थोड़ा है, उनके जो माँ बाप घर में सिखाते हैं डाइवर्सिटी थोड़ा ना सिखाते हैं। हम bharat में रहते हैं, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक साथ एक ही मोहल्ले में पले बड़े रहते हैं, बड़े हो जाते हैं, हमारी दोस्तियां यारियां हैं, ठीक है, हमारे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी हैं, लेकिन यही खूबसूरती है bharat की। ये bharat में पॉसिबल है, ये और जो बड़े बड़े मुल्क हैं वहां पे पॉसिबल है। अगर आप सीरिया से, यमन से, पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से, गाजा से, आप ऐसी ऐसी जगहों से अगर अल्बनीज साहब लोगों को इकट्ठा करेंगे और उनको लेकर आएंगे ऑस्ट्रेलिया, फिर आप गाना गाएंगे वहां पे और ये बोलेंगे साहब कि ये ऐसे नारे Gas The Jews, उनको बचपन में माँ बाप ने Gas The Jews ही सिखाया है भाई। जब वो पैदा हुआ था, जब वो पैदा हुआ था, जब उसको दोस्त और दुश्मन की अकल नहीं थी, उसको ये नहीं पता था मेरा माँ कौन है, बाप कौन है, बच्चा छोटा है, तब से उसके कान में ये भरा जा रहा है कि जो यहूदी है तेरा दुश्मन है, तुझे उससे मारना है। उसके कान में ये भरा भरा जा रहा था कि ये काफिर है, इसको मारना है, इसका गला काटना है, जब तू बड़ा होगा तू ये काम करेगा। अब वो ऑस्ट्रेलिया आ गया, आपको क्या लगा कि जैसे ऑस्ट्रेलिया के एयरपोर्ट में उतरा वो अचानक बदल गया, वो सेक्युलर हो गया? ऐसा कैसे हो सकता है? आपने अपने मुल्क में, अपने देश में फितना पाला है। अब फितना क्या करता है अब आप और देखिएगा।